Hello everyone and once again welcome to W S Cube Tech YouTube channel, myself Umar Tazkeer. और इस पर्टिकुलर वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं about creating a channel on YouTube. यानी बेसिक से हम लोग शुरुआत करेंगे। जैसे मैंने आपको पिछले वीडियो में बताया था कि हम लोग बहुत in depth video marketing cover करने वाले हैं, बट बहुत से ऐसे बिगिनर्स भी हैं जो इस चैनल को फॉलो करते हैं जिन्होंने अभी तक यूट्यूब के ऊपर अपना चैनल नहीं बनाया, उनको नहीं पता है किस तरीके से हम चैनल बना सकते हैं। तो उनके पॉइंट ऑफ व्यू से भी हम step by step guide create कर रहे हैं। ये एक step by step complete video marketing का कोर्स है। तो जब हम यूट्यूब की बात करते हैं तो ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है कि भाई यूट्यूब के ऊपर चैनल कैसे बनेगा। शुरुआत तो हम इसी तरीके से करेंगे, राइट। तो हमारे पास कौन-कौन से ऑप्शंस हैं और किस तरीके से हम बेसिक वे में चैनल्स क्रिएट कर सकते हैं और किन चीज़ों का हमें ध्यान रखना है, राइट। सो जब हम चैनल क्रिएट करते हैं उससे पहले हमें बहुत सारी स्ट्रैटेजी के ऊपर काम कर लेना होता है कि फॉर एग्जांपल कि हमारे चैनल का नेम क्या होगा, हमारे चैनल की निश क्या होगी, किस तरीके से हम वीडियोस डालेंगे, हमारे कॉम्पिटिटर्स क्या कर रहे हैं, हमारे कॉम्पिटिटर किस तरीके से वीडियोस पोस्ट कर रहे हैं, उनकी पोस्ट करने की फ्रीक्वेंसी क्या है, वो किस तरीके से अपना कंटेंट पोस्ट करते हैं। ऐसे बहुत सारी ही चीज़ें होती हैं जिनके बारे में हमें पहले से रिसर्च करके रखनी होती है। तो वो हम पहले से रिसर्च करके रखेंगे और उसके बाद हम चैनल क्रिएट करने जाएंगे। तो ये जो चीज़ें मैंने बताई किस तरीके से हम कॉम्पिटिटर को देखते हैं, जिस वक्त हम चैनल क्रिएट करने जा रहे होते हैं, हम किस तरीके से निश सेलेक्ट करते हैं, या अभी हम बात करें अगर 2020 में तो कौन-कौन सी अलग-अलग पॉपुलर निश है, कौन सी निश का जो ग्राफ है वो तेज़ी से ऊपर बढ़ रहा है, राइट। तो अगर आप YouTube Channel इसलिए क्रिएट कर रहे हैं बिकॉज कि आपके अंदर कोई स्किल है, राइट, आपके अंदर कोई स्किल है, बट आप ये भी समझना चाहते हैं कि जब आपका YouTube Channel मोनेटाइज होगा तो आपको किस तरीके से वहां से पैसे मिलने के चांसेस हैं। कौन सी ऐसी निश है जिससे जिस जिससे रिलेटेड अगर आप वीडियोस डालेंगे तो ज़्यादा चांसेस है कि जो इन्फ्लुएंसर मार्केटर्स को ढूंढते हैं उन लोगों के आप टच में आ सके, यानी कि आप इन्फ्लुएंसर मार्केटिंग कर सके, आप अपने YouTube Channel को एज अ ब्रांड रिप्रेजेंट कर सके ताकि दूसरी जो ब्रांड्स हैं वो आके आपको अप्रोच करें एंड एफिलिएट्स आप कर सके। तो ये ये सारी चीज़ें इस चीज़ से जुड़ी हुई होती हैं कि आप किस टाइप की निश के ऊपर वीडियोस बना रहे हैं। Are you getting my point, right? तो ये सारी एक तरीके से बैक एंड की प्रोसेस है। अगर आप इस चीज़ को समझे तो ये बैक एंड की प्रोसेस जो आपको शुरुआत में बहुत सारी मेहनत करनी पड़ती है, वो सारी चीज़ें हैं। बट अभी ये ज़रूरी है इस पर्टिकुलर वीडियो के पॉइंट ऑफ व्यू से अगर मैं बात करूं कि आप बेसिक वे में समझ लें किस तरीके से आप चैनल क्रिएट कर सकते हैं। तो गाइज चैनल क्रिएट करने के दो तरीके हैं, राइट। या तो आप स्टार्ट करें एक बेसिक जो है पहले आप अपना गूगल अकाउंट बना लें, इसको आप जीमेल अकाउंट भी बोलते हैं बेसिक लैंग्वेज में, राइट, जीमेल अकाउंट बोले या गूगल अकाउंट बोले। तो या तो आप एक नया जो है जीमेल अकाउंट बना लें और उसके थ्रू फिर चैनल क्रिएट करके आगे मूव हो जाएं, या ज़रूरत पड़ेगी तो आप एक आईडी के अंदर मल्टीपल चैनल्स आप क्रिएट कर सकते हैं।
तो या तो ये आप कम कर काम कर सकते हो। उसके बाद चैनल्स का एक्सेस वगैरह भी दिया जाता है, तो उसकी हम लोग बात करेंगे। तो या तो आप ये काम कर लें कि भाई नया आपने अकाउंट क्रिएट किया, नया गूगल अकाउंट क्रिएट किया और उसके ऊपर आप चैनल्स बना के मूव कर गए। या तो आपके पास कोई ऑलरेडी अकाउंट है, ठीक है, ऑलरेडी अकाउंट है, तो उस उसके थ्रू आप चैनल्स बना सकते हैं, ठीक है। तो अगर उसके ऊपर ऑलरेडी चैनल बना है तो किस तरीके से आप नया चैनल बना सकते हैं, इसकी भी हम लोग बात करेंगे। तो फॉर एग्जाम्पल अगर हम ये मान के चलें कि जैसे आपके पास ऑलरेडी एक आईडी है, ठीक है, या हम कहें ऑलरेडी आपके पास गूगल अकाउंट है, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, राइट, ये मैंने मान के चल रहा हूँ कि ये मेरे पास एक ऑलरेडी अकाउंट नहीं है, तो नॉर्मली वो आप क्रिएट करेंगे और आप जाएंगे यूट्यूब के ऊपर, और मैं आपको दिखाता हूँ, जैसे आप यहाँ पर यूट्यूब के ऊपर आएंगे तो आपको यहाँ पर साइन इन का ऑप्शन दिख जाएगा, ठीक है। तो आप उस जो नई आईडी आप बनाएंगे तो उससे साइन इन कर लीजिएगा। बट जनरली ऐसा होता है कि कुछ लोग जो है यूट्यूब की आईडी सेपरेट ही रखते हैं, क्योंकि उनको बहुत सारी चीज़ें वहाँ से करनी होती है, तो वो सेपरेट ही उसको रखते हैं ताकि आ, कोई कन्फ्यूजन हो। That is that is also very good, वो उसमें भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो आप जिस भी तरीके से कन्वीनियंट हो उस तरीके से आप कर सकते, it's it's it doesn't actually matter, right. So but एक चीज़ मैं सजेस्ट करूंगा कि अगर आप बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन नहीं क्रिएट करना चाहते हो, सेपरेट रखना चाहते हो, सेपरेट से ही स्टार्ट करिए, राइट। तो यहाँ पर आप देख रहे हो साइन इन, आप नॉर्मली जो भी आपने नई आईडी बनाई है साइन इन कर लेंगे, और उसके बाद जब आप साइन इन कर लेंगे यहाँ पर आपको कुछ इस तरीके से दिखाई देगा, राइट। और अगर आपका चैनल ऑलरेडी बना हुआ है, यानी किसी आईडी के ऊपर अगर आपका ऑलरेडी चैनल बना हुआ है, तो यहाँ पर आपको क्रिएट अ चैनल का ऑप्शन नहीं दिखाई देगा, यहाँ पे आपको माई चैनल का ऑप्शन दिखाई देगा, राइट। सो मैं क्रिएट अ चैनल के ऊपर क्लिक करूंगा और आपको जाना है गेट स्टार्टेड पर। दो ऑप्शन आपको मिल जाएंगे, या तो यही चीज़ यानी कि ये जो जीमेल यहाँ पर जो आईडी है, या मैं कहूँ जो गूगल का अकाउंट है उसमें जो नाम है उस नाम के साथ आप मूव करना चाहते हैं, कस्टम नेम के साथ आप मूव करना चाहते हो। फॉर एग्जांपल मैं कस्टम नेम रख देता हूँ यहाँ पर, और यहाँ पर मैं लिख देता हूँ W S cube testing channel, right, testing channel या W S cube YouTube channel मैं लिख देता हूँ इसको, और यहाँ पर मैं इसको सेलेक्ट कर लेता हूँ, क्रिएट कर दूंगा। तो अभी आप देखेंगे आपका चैनल क्रिएट हो जाएगा। अब चैनल की भी ऑप्टिमाइजेशन की बहुत सारी चीज़ें हैं कि चैनल का डिस्क्रिप्शन हमें किस तरीके से रखना है, चैनल के आ, में और भी हमें स्टार्टिंग में ही ऑप्शंस बहुत सारे मिल जाएंगे। जैसे यहाँ पर आप देख रहे हैं upload profile photo, tell viewers about your channel. This is very important कि आपका चैनल का डिस्क्रिप्शन किस तरीके से होना चाहिए। You can enter like one thousand characters over है, एक हज़ार कैरेक्टर्स की आपको लिमिट मिल जाएगी, और यहाँ पर आप कस्टम लिंक क्रिएट कर सकते हैं, राइट। सो यहाँ पर आप देख रहे हो लिंक टाइटल है, यूआरएल कस्टम एक लिंक ये है, एंड then social links है जो आप यहाँ पर डाल सकते हो। तो मैं इसको अभी फॉर नाउ मैं इसको जो है सेटअप लेटर कर दूँ, बट इट्स इंपॉर्टेंट कि आप इस तरीके से इन सारी चीज़ों को एंटर करो, जस्ट बिकॉज क्योंकि अगर आपके चैनल के ऊपर ट्रैफिक आएगा देन डेफिनेटली वो ट्रैफिक आप दूसरी जगह भी ले जा सकते हो। It is very good, right. So From digital marketers mind point of view, right, if you are a digital marketer then don't restrict yourself in learning only कि किस तरीके से हम यूट्यूब के ऊपर चैनल क्रिएट करेंगे, right. This video is all about किस तरीके से हम यूट्यूब के ऊपर चैनल क्रिएट करेंगे, but when you see these all these options, ये जब सारे बहुत सारे ऑप्शंस आपको दिखाई देते हैं, then you should know, right, your आपका जो डिजिटल मार्केटिंग माइंडसेट है वो क्लिक होना चाहिए कि if I am putting some links over here तो किस तरीके से वो हमें बेनिफिट करने वाले हैं, राइट। सो मैं अभी फिलहाल इसे सेटअप लेटर कर देता हूँ और यहाँ पर भी आपको थोड़ा बहुत चैनल आर्ट वगैरह का ऑप्शन अब दिखेगा। Now actually your channel is setup, right. So यहाँ पर आप देखोगे यूट्यूब चैनल हो गया and W S cube YouTube channel हो गया, अपलोड यहाँ से आप वीडियोस कर सकते हैं। कस्टमाइज चैनल के ऊपर जाएंगे तो आप चैनल आर्ट एंड अदर कुछ आपको कस्टमाइजेशंस के ऑप्शंस मिलेंगे, वो आप कर सकते हैं। तो फॉर एग्जांपल अगर मैं वापस आता हूँ तो अभी आप देखेंगे तो यहाँ पर आपका ये जो आईडी है देख रहे हैं आप, ये आईडी है हमारी, ठीक है। और इसके अंदर आप देख रहे हैं तो यहाँ पर आपको ये वाला ये पर्टिकुलर जो है चैनल दिखाई दे रहा है, right. So if you want कि अगर आप कोई दूसरा चैनल क्रिएट करना चाहते हैं then that thing you can also do. वो किस तरीके से आप करेंगे, let me tell you. For example यहाँ पर लेट मी शो यू, यहाँ पर हमें फिर से वापस ये चैनल है हमारा, ठीक है। सो uh, यहाँ से आप सीधे चले जाएं सेटिंग्स में, तो ये तो एक्चुअली आप पहुँच जाओगे चैनल की सेटिंग्स में, बट यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा ऐड और manage your channels, right, add और manage your channels. You can click on this add और मैनेज योर चैनल्स और यहाँ पर आप क्रिएट अ न्यू चैनल का आपको ऑप्शन मिलेगा। So if if you want to create another channel then definitely you have these kind of options. तो यहाँ पर मैं लिख देता हूँ W S cube YouTube two, right, and will just click on create. और बहुत बेसिक है, सिंपल से स्टेप्स हैं, बट शुड नो, राइट। तो ये बहुत सिंपल से स्टेप्स। तो अगर आपका ऑलरेडी कोई चैनल है, ठीक है, चैनल है या आपने बना दिया, आपको पता नहीं चला, कई बार ऐसा भी होता है हम लोग देखते हैं कि आप चैनल बना देते हो बट आपको पता ही नहीं चलता कि आपका चैनल बन गया, ठीक है। आप नॉर्मली उसको जीमेल आईडी समझते हो, यूट्यूब ब्राउज करने के लिए आप आईडी वहाँ पर यूज़ करते हो, बट आप चैनल क्रिएट कर देते हो एक दो स्टेप से गुजर के। बट अगर आप चाहो तो आप उसी में, उसी आईडी के लिए, ठीक है, और अलग-अलग या उसी गूगल अकाउंट के लिए आप और अलग-अलग जो है चैनल्स क्रिएट कर सकते हैं, राइट, जैसा मैंने आपको बताया। उसके बाद अगर आप स्विच अकाउंट्स पे जाएंगे तो आप देख सकते हैं यहाँ पर आ, जो है हम लोग देख रहे हैं कि इस पर्टिकुलर आईडी के अंडर हमें यहाँ पर दो चैनल्स दिखाई दे रहे हैं, ठीक है। इस पर्टिकुलर आईडी के अंदर हमें दो चैनल्स दिखाई दे रहे हैं, राइट। सो ये, आ, ये बहुत ही बेसिक सी चीज़ है किस तरीके से आप चैनल्स क्रिएट कर सकते हैं यूट्यूब के ऊपर। सो इस पर्टिकुलर वीडियो में इतना ही, मिलता है नेक्स्ट वीडियो में। Till then good luck and good bye.